हेलो फ्रेंड्स, आज मैं जिस टीडीएल के बारे में बताने जा रहा हूँ वो टीडीएल है ऑटो पेमेंट की या ऑटो Reciept की। इस टीडीएल की खास बात यह है कि अगर मान लो आपने किसी पार्टी से कोई माल खरीदा है या बेचा है और उसके Reciept की या पेमेंट की एंट्री करनी है कैश में, तो आप कैश की एंट्री कर सकते हैं। अब इनकम टैक्स रूल के हिसाब से आप दस हजार से ज्यादा कैश पेमेंट पर एक दिन में किसी पार्टी को नहीं कर सकते हैं। तो आप इसके अंदर अमाउंट लिमिट भी सेट कर सकते हो कि पर वाउचर आपकी मैक्सिमम अमाउंट कितनी होनी चाहिए। तो ये ऑटोमेटिकली Random बेसिस पे भी आपकी अमाउंट को एंट्री कर लेगा और फिक्स बेसिस पे भी आपके अमाउंट की एंट्री कर लेगा। जिन जिन बिलों को आप सेलेक्ट करोगे उनके पेमेंट को ये ऑटोमेटिक क्लियर कर देगा। तो इस टीडीएल को हम लोड करते हैं। टीडीएल को लोड करने के बाद में आपको टैली रीस्टार्ट कर देना, ये हमेशा ध्यान रखना, एक बार टैली रीस्टार्ट कर देना चाहिए ताकि कोई भी टीडीएल नहीं आपने लोड किए वो परफेक्टली वर्क करे। अब जैसे मान लो मैंने किसी पार्टी का अकाउंट खोला, यहाँ पे ये चार बिल दिखाई दे रहे हैं। मान लो मैं इन दो बिलों का पेमेंट करता हूँ, इन दो बिलों का टोटल अमाउंट मान आ रहा है seven five four five one plus one four one six zero. Total amount amount है इसका eighty nine thousand six hundred and eleven rupees. तो अब मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे इनको मुझे पेमेंट की एंट्री करनी है। तो इनका पेमेंट करने के लिए मैंने ऑटो कैश पेमेंट एंट्री के ऊपर क्लिक कर दिया। एक वाउचर इनकम टैक्स रूल के हिसाब से दस हजार से ज्यादा का पेमेंट नहीं होना चाहिए। आप यहाँ पे लिमिट अपने हिसाब से सेट कर सकते हो, पांच हजार, दस हजार, बारह हजार, पंद्रह हजार, वॉट एवर यू वांट. मैं यहाँ पे दस हजार रुपए डाल देता हूँ। अब यहाँ पे ये पूछ रहा है is entry with fix amount, आपको क्या ये एंट्री दस हजार रुपए की फिक्स अमाउंट से करनी है? तो ये क्या करेगा, जैसे एटी नाइन थाउजेंड का अमाउंट है तो दस हजार रुपए की आठ एंट्री करेगा और नौ हजार छह सौ ग्यारह की लास्ट एंट्री कर लेगा। लेकिन अब यहाँ पे ये पूछ रहा है आपको कि एटी नाइन, दस हजार की फिक्स एंट्री करनी है या Random पे। अभी हम पहले फिक्स वाले पे चलते हैं। अब ये पूछ रहा है टोटल पेमेंट ऑब्लिक Reciept. कहने का मतलब ये है कि वैसे तो उन्नबे हजार छह सौ ग्यारह रुपए दो बिलों का अमाउंट है, लेकिन आप ये पूरा अमाउंट क्लियर करना चाहते हो या पार्शली। जैसे मान लो इस पार्टी से मुझे अस्सी हजार रुपए ही है, इन दो बिलों के अगेंस्ट में मुझे अस्सी हजार रुपए की एंट्री करनी है, तो मैंने यहाँ पे अस्सी हजार रुपए डाल दिया। अब मैं इसको एक्सेप्ट कर लेता हूँ, तो फिक्स अमाउंट में अस्सी हजार रुपए की एंट्री हो जाएगी इन दोनों बिलों के अगेंस्ट में, और नौ हजार छह सौ ग्यारह रुपए इसके पेंडिंग रहेगी। देखो यहाँ पे अस्सी हजार रुपए की एंट्री हो चुकी है। ये मैंने फिक्स नहीं रखा है, Random बेसिस पे रखा है। Random बेसिस पे रखा है तो देखो यहाँ पे दस हजार रुपए की राउंड ऑफ अमाउंट डाली थी, तो दस कभी नौ हजार छह सौ, नौ हजार नौ सौ, नौ हजार दो सौ, नौ हजार सात सौ, इस तरह से एंट्री करके इसने अस्सी हजार रुपए में एंट्री कर दी है। अब यहाँ पे इसने क्या किया है कि पहला बिल जो है पिचहत्तर हजार चार सौ इक्यावन का इसने पूरा क्लियर कर दिया, लेकिन दूसरा जो बिल है उसके अंदर इसने चार हजार पांच सौ उनपचास रुपए की एंट्री की है, क्योंकि बाकी का अमाउंट हमने आउटस्टैंडिंग में रख लिया है। ये तो था कि उस कंडीशन में जब हमें बिल जो है पार्शली जमा खर्च करना है, जैसे मान लो नब्बे हजार का बिल था, मैंने अस्सी हजार रुपए का ही किया। अब मान लो अगर मुझे ये बिल क्लियर करना है पूरा का पूरा, तो उसके लिए मुझे क्या करना है, अब मान लो मुझे इन दोनों बिलों की एंट्री करनी है और यहाँ पे मुझे पूरा का पूरा पेमेंट क्लियर करना है, तो मैं यहाँ पे क्या करूंगा, इस ऑप्शन को जो कि टोटल पेमेंट है उसको जीरो कर लूंगा, क्योंकि यहाँ पे मुझे पूरा अमाउंट क्लियर करना है। पूरा अमाउंट क्लियर करना है तो मैंने इस अमाउंट को छोड़ दिया, पूरी की पूरी बिल की अमाउंट की एंट्री हो जाएगी और वो भी Random बेसिस पे होगी क्योंकि मैंने फिक्स नहीं किया है। अब देखो यहाँ पे उनब्बे हजार छह सौ ग्यारह के पूरे के पूरे बिल की एंट्री हो चुकी है। इसकी खास बात यह है कि जिस दिन से बिल का डेट शुरू होता है उसके अगले दिन से या उस दिन से ही उसका पेमेंट होगा, उससे पहले उसका पेमेंट कभी नहीं होगा। यहाँ वापस आपने देखा कि इन सारे बिलों का पेमेंट हो चुका है और पर डे दस हजार रुपए या उससे कम के अमाउंट में ही उसका पेमेंट हो रहा है। अब मान लो कि यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, इसको फिक्स बेस पे अमाउंट की एंट्री करनी है, तो मुझे फिक्स अमाउंट की एंट्री करनी है, तो उस कंडीशन में क्या होगा कि यहाँ अमाउंट की एंट्री दस दस हजार रुपए ही आएगी और बाकी का लास्ट में जो बैलेंस होगा वो लास्ट एंट्री में एडजस्ट होके उसको कर देगा। ये एंट्री डिलीट होते ही मैं आपको ये भी बता देता हूँ, ये एंट्री डिलीट हो गई। अभी मैं इनकी एंट्री करता हूँ। यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, फिक्स वाला ऑप्शन को यस कर देता हूँ। फिक्स वाला ऑप्शन को यस करके मैंने कहा कि साहब मुझे पूरा पेमेंट क्लियर करना है, तो मैंने पूरे पेमेंट को यस कर दिया। अभी यहाँ पे फिक्स अमाउंट में एंट्री होगी, दस दस हजार रुपए की एंट्री होगी। देखो यहाँ पे दस दस हजार रुपए की पूरी एंट्री हो चुकी है। ये पिचहत्तर हजार चार सौ इक्यावन का बिल था तो दस दस हजार रुपए की सात एंट्री हुई और आठवीं एंट्री पांच हजार चार सौ इक्यावन रुपए की हो गई। और ये जो सेकंड नंबर बिल है चौदह हजार एक सौ साठ रुपए का था तो दस हजार और चार हजार एक सौ साठ रुपए की एंट्री हो गई। तो इस तरह से आप फिक्स और Random बेसिस पे दोनों तरीके से आप एंट्री कर सकते हो। यहाँ पे आपके पास सारे ऑप्शन है। अब मान लो आपका बिल तो है एटी नाइन थाउजेंड रुपीज का और आपने गलती से एक लाख रुपए की एंट्री एक लाख रुपए डाल दिए, टोटल पेमेंट और रिसिप्ट में आपने एक लाख रुपए डाल दिए, लेकिन बिल की अमाउंट आपके उन्नबे हजार रुपए ही है। तो ऐसी कंडीशन में क्या होगा, केवल वो उन्नबे हजार रुपए की बिल की अमाउंट को ही क्लियर करेगा, आपके एक लाख की अमाउंट को वो इग्नोर कर देगा। जैसे मैं यहाँ पे Random बेसिस पे डाल देता हूँ एक लाख रुपए, मैंने एक लाख रुपए डाल दिया तो Random बेसिस पे केवल ये उन्नबे हजार रुपए की एंट्री को क्लियर करेगा, बाकी अमाउंट की एंट्री को ये इग्नोर कर देगा। देखो यहाँ पे उन्नबे हजार रुपए की ही एंट्री हो रही है, बाकी अमाउंट को इसने इग्नोर कर दिया है। तो इस तरह से ये पूरा काम करता है, जिसमें आपके Random बेसिस पे भी ऑप्शन दिया हुआ है। पार्शली अमाउंट अगर जमा खर्च करना है बिल के अगेंस्ट में तो पार्शली भी कर सकते हो, और पूरी करनी है तो पूरी भी कर सकते हो, और फिक्स मेथड से भी कर सकते हो। तो इसमें आपको बहुत सारे ऑप्शंस दे दिया है। ये पेमेंट की एंट्री की है, इसी तरह से अगर आपको रिसिप्ट की एंट्री करनी है तो आप रिसिप्ट की एंट्री भी कर सकते हो। ऑटोमेटिक वो पेमेंट और रिसिप्ट को एडजस्ट कर लेगा बिल टू बिल। तो यहाँ पे इस मेथड से आपको मैंने सारी चीजें एक्सप्लेन करके बता दी है। ये बल्क पेमेंट, कैश पेमेंट की एंट्री करनी हो तो हम इस तरह से कर सकते हैं और इसमें बिल टू बिल पेमेंट भी क्लियर हो जाता है। Thank you for watching.